हेलो फ्रेंड, मैं अनूप आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल programmerplatform पर। सो फ्रेंड, आप कैसे हैं? आई होप बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज का हम लोग सेशन स्टार्ट करते हैं जो कि cgl के लिए इंपॉर्टेंट है। और आज जो मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वी वी आई जिसको बोलते हैं, ठीक है। और आज मेरा जो भी क्वेश्चन हम 20 का सेशन लाए हैं उस क्वेश्चन में मैं एक्स्ट्रा फैक्ट, बहुत सारा एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊंगा जो कि आपका एग्जाम ओरिएंटेड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो आई होप आपको आज का सेशन बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलो देखो, फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following refers to the fastest, fastest biggest and most expensive computer. निम्नलिखित में से कौन सा सबसे तेज, सबसे बड़ा, सबसे महंगा computer को संदर्भित करता है? मतलब आपको पूछ रहा है कि इसमें से सबसे महंगा computer कौन सा है। भैया आप लोग computer खरीदते होंगे तो कौन सा सबसे महंगा computer ये देखेंगे। फर्स्ट पर्सनल computer जिसको हम लोग पीसी कहते हैं, ठीक है, सुपर computer, लैपटॉप, नोटबुक। यहाँ सबका आंसर आ जाना चाहिए कि जो भी आंसर ऑप्शन बी बता रहे हैं, जो भी आंसर ऑप्शन बी बता रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, सुपर computer आपका सबसे महंगा computer होता है, ठीक है। चलो एक्स्ट्रा फैक्ट मैं आगे बताऊंगा, आगे का क्वेश्चन में और भी एक्स्ट्रा फैक्ट आएंगे, क्या क्या आएंगे तो और बताएंगे। देखो, a collection of related information sorted and dealt with as a unit is. Simple सा बात पूछ रहा है, एक ऐसा चीज जिसमें हम लोग कलेक्ट कर सकते हैं, क्या कलेक्शन हो सकता है मेरा डेटा का, या कोई भी चीज़ हम स्टोर कर सकते हैं, तो क्या हो सकता है। मेरा पहला disk, B data, C file, D floppy. मतलब एक टाइप का बोल रहा है, इकाई बोल रहा है ना, एक टाइप का। तो भैया म्यूजिक होता है क्या? म्यूजिक फाइल होता है, वीडियो फाइल होता है, ऑडियो फाइल होता है। तो जो भी आंसर फाइल बोल रहे हैं ना वो लोग सही है, बाकी लोग गलत है, ठीक है। जो ऑप्शन सी बोल रहा है वो लोग सही है, बाकी लोग गलत है। अब सुनो मेरे बात, देखो डेटा क्या होता है। डेटा अगर कोई पूछता है what is data, raw fact and figure is known as data. मतलब किसी भी चीज़ का जो फिगर हो उसको हम लोग डेटा कहते हैं या फैक्ट हो, ठीक है। अच्छा, फ्लॉपी डिस्क से एक क्वेश्चन आता है, क्या आता है? बोलता है फ्लॉपी डिस्क का साइज कितना होता है। तो आप याद रखना 1.44 एमबी होता है, नॉट जीबी। एमबी का फुल फॉर्म क्या होता है? मेगा बाइट्स। मैं आपका पहले का सेशन जो भी लिया हूँ बहुत अच्छे से मेमोरी को डिक्लेयर किया हूँ, बहुत अच्छे से बताया हूँ, तो आप ज़रूर बैक वीडियो देखें, आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट अच्छा लगेगा, ठीक है। और आज जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप जाके सर्च कर लो कि ये सब क्वेश्चन आपका आया हुआ है या आने वाला है या नहीं, आपको खुद पता चल जाएगा। क्लियर है? चलो थर्ड में आता हूँ।
Which part of the computer helps to store information, computer का कौन सा भाग जानकारी संग्रहित करने में मदद करता है? अब आप बताओ Computer का कौन सा भाग हम लोग को, मतलब हम लोग जिसमें स्टोर कर सकते हैं जानकारी को, किसमें स्टोर कर सकते हैं बताओ? पहला A keyboard, B monitor, C printer, D disk drive, ठीक है। तो मॉनिटर, प्रिंटर, इसमें क्या बोल रहा है? स्टोर करना ना, तो स्टोर करना। अच्छा बताओ कीबोर्ड क्या है? कीबोर्ड एक आपका इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड क्या है? इनपुट डिवाइस है। मॉनिटर और प्रिंटर क्या है? आउटपुट डिवाइस है। ये सब कभी स्टोर करने का काम आता है? नहीं आता। तो क्या स्टोर करने का काम आएगा? जो ऑप्शन डी बोल रहा है वो लोग सही बोल रहे हैं, डिस्क ड्राइव। डिस्क ड्राइव आपका स्टोर करने में मदद होता है। और याद रखिएगा डिस्क ड्राइव क्या है? ये सर सेकेंडरी मेमोरी है। क्या है? ये सेकेंडरी मेमोरी है, ये सेकेंडरी मेमोरी है। और ध्यान देना एक प्राइमरी मेमोरी होता है। प्राइमरी मेमोरी किसको किसको कहते हैं? रैम और रोम को। रैम और रोम को प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। तो क्लियर सबको? आगे बढ़ा जाए, ओके चलो। देखो which of the following groups consist of only output device. इसमें से आपको ऑप्शन पूछ रहा है कि इसमें से ऑप्शन पूछ रहा है कि इसमें से आउटपुट डिवाइस क्या क्या हो सकता है या फिर है। देखो पहला में स्कैनर, प्रिंटर, मॉनिटर, दूसरा में कीबोर्ड, प्रिंटर, मॉनिटर, सी में mouse, printer, monitor, option D plotter, printer, monitor. अच्छा बताओ ये स्कैनर तो सर इनपुट डिवाइस हो गया, ये इनपुट डिवाइस है, आईडी मैं लिख रहा हूँ इनपुट डिवाइस, ठीक है। देखो यहाँ भी कीबोर्ड भी आईडी इनपुट डिवाइस है, माउस भी इनपुट डिवाइस है, प्लॉटर आपका आउटपुट डिवाइस होता है, ध्यान रखना। सुन लो सुन लो, प्लॉटर कहाँ मिलेगा? जहाँ फैक्स मशीन बनता है, जहाँ बड़े बड़े पोस्टर छपते हैं, उसको हम लोग प्लॉटर कहते हैं। आप लोग नेट में सर्च करके इसका इमेज देख लो, या फिर मैं नेक्स्ट क्लास से इमेज भी आपको प्रोवाइड करते जाऊँगा कि आपको याद होते जाए, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन डी, जो ऑप्शन डी सोचे हैं या बोल रहे हैं वो सही बोल रहे हैं, बाकी लोग गलत बोल रहे हैं। तो अच्छे से क्लास आपको लग रहा होगा, अच्छा क्लास लग रहा होगा, ठीक है। तो I hope आगे बढ़ते हैं। देखो five number, and error is also known है। अब देखो यहाँ पे सब फंसा, क्या बोल रहा है कि एरर, जो एरर आता है ना Computer, उसको क्या कहते हैं? What is error? Error को हम लोग क्या कहते हैं Computer की भाषा में? एरर तो हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं ना, हम लोग Computer की भाषा में एरर क्या बोलते हैं? डीबग, बग, कर्सर, आइकन। अच्छा देखो आइकन तो आप समझ रहे हो, सिस्टम आइकन होता है, एप्लीकेशन आइकन होता है, तो ये सब तो आइकन हो गया। बग और डीबग, डीबग मतलब क्या होता है? आपको एनालिसिस करना, जो एनालिसिस आप करते हो ना डीबग हुआ। इसका आंसर बग होगा। जो ऑप्शन ए बोल रहा है वो बग, बग मतलब एरर होता है, आप लोग याद रखना Computer में बग बोलने का मतलब है एरर, ठीक है। क्लियर? आगे बढ़ो, आगे बढ़ता हूँ। ओके, तो जो ऑप्शन ए बोल रहा है वो सही है।
और बाकी लोग गलत है, ठीक है। अच्छा लग रहा है चैनल तो आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड को भी भेजें, सर अपने फ्रेंड को शेयर करें जिससे उन लोग भी सीख पाए इस चीज़ को। ओके, आगे देखो, Microsoft Word is an example of. देखो इस ऑब्जेक्टिव में ना बहुत लोग गलत आंसर देंगे। अब क्या आंसर देंगे देखो, Microsoft Word is an example of, Microsoft शब्द किसका एक उदाहरण, an operating system, a processing device, application software, input device. अब सुनो हम क्या गलत हम बोले, सब वर्ड पढ़े होंगे और वर्ड में, वर्ड में आपने पढ़ा होगा Word is a processor, Word is a M S Word is a word processing, word processing पढ़े हैं, वर्ड प्रोसेसिंग पढ़े होंगे, जरूर पढ़े होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सब कूदेंगे ऑप्शन बी में, आप कूदे ऑप्शन बी में और आप सब ऑप्शन बी ऐसे गलत हो गया। अब बोले क्यों भैया, मेरे यहाँ देखो डिवाइस है, डिवाइस भैया एम एस वर्ड कोई डिवाइस नहीं होता, वो तो एप्लीकेशन है। अगर आप बोलते हैं वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन तो मैं मान लेता ऑप्शन बी होगा, बट ये ऑप्शन बी कैसे हुआ बताओ, ऑप्शन बी हो ही नहीं सकता, ये तो डिवाइस है, डिवाइस में ऑप्शन हो ही नहीं सकता। इसका आंसर होगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब देखो यहाँ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर टिक करना पड़ेगा। जो आप रटे हो, जो आप याद किए हो वही हो सही, ऐसा नहीं हो सकता। प्रोसेसिंग डिवाइस सब बोलेंगे आंसर होगा, क्योंकि सब पढ़ा है M S Word is a word processor. भैया वो वर्ड प्रोसेसर एप्लीकेशन होता है, वर्ड प्रोसेसर डिवाइस नहीं होता, ये भी ध्यान रखना। तो जो भी आंसर ऑप्शन बी बोल रहे हैं ना वो डेफिनेटली गलत है, जो भी ऑप्शन सी बोल रहे हैं वो लोग सही है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन सी होगा, बाकी लोग गलत है, तो अपना गलत सुधार लीजिए। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो सेवन नंबर, ये क्वेश्चन मैं कल करवाया था इसलिए मैं डायरेक्ट इसका आंसर बता रहा हूँ। पैराग्राफ या लाइन को सेंटर अलाइन करने के लिए किस कुंजी का फर्क पड़ता है? भैया कंट्रोल प्लस ई। जो भी इस वीडियो को, जो भी कल वाला लाइव क्लास नहीं देखे वो देखिएगा, उसमें मैं जस्टिफाई क्या होता है, लेफ्ट अलाइनमेंट क्या होता है, सेंटर अलाइनमेंट क्या होता है, सब बताया हो, ठीक है। तो कंट्रोल ई इसका आंसर होगा, जो भी कंट्रोल ई दे रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। लाइव क्लास रात आठ बजे होता है, जरूर आप लोग जुड़े, ठीक है। चलो एट नंबर देखो, which part of the computer display the work done. Soon low, computer का कौन सा भाग किए गए कार्य को प्रदर्शित करता है? मतलब computer का कौन सा डिवाइस ऐसा है जो डिस्प्ले करने के लिए यूज होता है। डिस्प्ले, देखो क्वेश्चन कितना घुमा रहा है आपको, कितना क्वेश्चन घुमा रहा है, डिस्प्ले करने के यूज होता है। रैम, रैम का फुल फॉर्म जल्दी से बता देना है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? Random access memory. रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? Read only memory, read only memory. आगे देखो इस बार मैं अभी बहुत फास्ट करा रहा हूँ क्योंकि अब एग्जाम आपका जनवरी से स्टार्ट है, तो मैं अभी फास्ट करा रहा हूँ कि आपको ज़्यादा क्वेश्चन मिले और ज़्यादा समझ में आए। मॉनिटर, प्रिंटर, भैया प्रिंटर तो मेरा आउटपुट निकालने का यूज होता है, तो मॉनिटर क्या हुआ, डिस्प्ले करने का यूज होता है, ठीक है। तो जो ऑप्शन सी में मार रहे हो वो सही है और बाकी लोग गलत है, ठीक है।
चलो एक तो समझिए मॉक चल रहा है आपका, ठीक है। Which is the part of the computer that one can touch and feel, which is the part of a computer that one can touch and feel. क्या बोल रहा है कि कौन सा computer का पार्ट है जिसको हम टच कर सकते हैं और फील कर सकते हैं। फील कौन सा फील, computer वाला फील और दूसरा फील नहीं, ठीक है। Option A hardware, option B software, option C program, none of these. देखो भैया प्रोग्राम जो होता है ना, जब हम लोग Coding करते हैं, Coding को कभी हम लोग टच और फील नहीं कर सकते। सॉफ्टवेयर आपको जन्म से पता है कि सॉफ्टवेयर को हम लोग टच नहीं कर सकते, बस देख सकते हैं, सी कर सकते हैं, टच और फील नहीं कर सकते, तो मेरा हम हाथ से फील नहीं कर सकते। इसका आंसर क्या होगा जल्दी बताओ, ऑप्शन ए। इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए हार्डवेयर, ठीक है, हार्डवेयर। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following is network topology. देखो भैया टोपोलॉजी पहले समझ लो, टोपोलॉजी क्या होता है। टोपोलॉजी वो चीज़ है जिसमें नेटवर्क का पाथ बताए, मतलब नेटवर्क कैसे हम लोग कनेक्ट करते हैं उस चीज़ को बताए, उसको हम लोग नेटवर्क कनेक्ट करने के जरिया को हम लोग टोपोलॉजी कहते हैं। क्लियर। यहाँ पूछ रहा है टोपोलॉजी क्या होगा, option A WAN W N, option B MAN M A N, option C S A N SAN लिखा हुआ है, ऑप्शन डी बस, ठीक है। इसमें टोपोलॉजी क्या होगा, तो सुनो भैया, वैन का पहला फुल फॉर्म देख लो, वाइड एरिया नेटवर्क, आप लोग आंसर दो, ठीक है, वाइड एरिया नेटवर्क। मैन का फुल फॉर्म है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ठीक है। सैन का फुल फॉर्म कुछ नहीं होता, सैन का आप फुल फॉर्म बताना अगर होता है तो होता होगा, आप बताना, ठीक है। अब इसका देखो फाइनल आंसर क्या होगा, बस। बस आपका ना टोपोलॉजी है, बस क्या है, एक टोपोलॉजी है, और टोपोलॉजी और भी होता है, एक स्टार होता है, रिंग होता है, ठीक है, आपका लीनियर बस टोपोलॉजी हुआ, ट्री टोपोलॉजी हुआ, ये सब टोपोलॉजी हुआ। तो आंसर जो डी बोल रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है, ठीक है। अब देखिए हम लोग बहुत जल्दी 11 नंबर में आ गया, 10 क्वेश्चन बनाया तो 10 क्वेश्चन में बहुत सारा क्वेश्चन भी सीखे, ये भी याद रखना। 10 क्वेश्चन मत देखो, 10 क्वेश्चन के अंदर कितना सीखे ये देखो, ठीक है। Which of one of the following is computer high level programming language. इसमें से बोल रहा है प्रोग्रामिंग का हाई लेवल लैंग्वेज कौन है। मैं दो का डिफिनेशन, दो का मैं फुल फॉर्म बता रहा हूँ, आपको एक का फुल फॉर्म बताना। कोबोल का common business oriented limited, sorry common common beginner oriented language, sorry common business oriented language, ठीक है। कोबोल का फुल फॉर्म। बेसिक का फुल फॉर्म beginner all purpose symbol instruction code, देखो मैं लिख दे रहा हूँ, beginner all purpose symbolic instruction code, symbolic instruction code, ठीक है, देख लेना। और इसका जो आंसर बोल रहे हैं ऑप्शन डी वो सही है, बाकी लोग गलत है। इसमें तीनों आपका हाई लेवल लैंग्वेज है, तीनों आपका हाई लेवल लैंग्वेज है, इसका आंसर ऑप्शन डी होगा।
ठीक है, चलो देखो, which is not a high level language, मैं जल्दी जानबूझ से करवा रहा हूँ। Which is not a high level language, high level language, high level language इसमें से कौन सा, फिर वही question Java, Python, SQL, none of this. इसमें से हाई लेवल लैंग्वेज तीनों है, इसमें से हाई लेवल लैंग्वेज तीनों है, इसका नन ऑफ these नहीं होगा, इसका ऑप्शन ऑल ऑफ these होगा, इसका ऑप्शन ऑल ऑफ these होगा, ठीक है। और जो ऑप्शन डी बोल रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। मैं जावा एसक्यूएल के बारे में क्या बताऊँ, एसक्यूएल का बस इतना डिफिनेशन देख लो, एसक्यूएल का देख लो, एसक्यूएल का आप बस फुल फॉर्म याद रखो, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। अब भैया हम पहले ना बहुत सारा बता चुके हैं, पाइथन किसने बनाया, Python Guido van Leeuwenhoek, Guido van Rossum, ये पाइथन के डेवलपर है, ठीक है। मेरे चैनल में भी डाला हुआ है, आप देख लो जाके कम्युनिटी में देखना, उसमें मैं डेवलपर डालता हूँ क्यूज के और पे, ठीक है। जावा का आप बताओ, जावा का मैं इतना बता, team Sun Micro, team Sun Micro ने बनाया था। अब मुझे आप बता देना कि जावा का डेवलपर कौन है, उनके फ्रेंड कौन है, ठीक है। मैं सन माइक्रो बता दिया, अब आप बताना जावा का आधा आगे, ठीक है। चलो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। थर्ड में आइए, थर्टीन में आइए, थर्ड जनरेशन computer यूज। अब देखो यहाँ से कुछ मैं एक्स्ट्रा फैक्ट दिखा रहा हूँ, क्या दिखा रहा हूँ देखिएगा। Third generation computer use, third generation में computer में तीसरी पीढ़ी में क्या हुआ था, वीएलएसआई टेक्निक किसका यूज से मदद हुआ था, transistor, vacuum tube, integrated circuit. क्या होगा आंसर, जो आंसर ऑप्शन डी दे रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। जो आंसर डी दे रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। इंटीग्रेटेड सर्किट होगा। अब थोड़ा देखो कुछ मैं आपको डिस्प्ले कर रहा हूँ, देखो यहाँ पे आप साइड में देख रहे हो, ठीक है, दिख रहा होगा आपको शायद, ठीक है। जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन 1946 टू 1954 में आया, देख लो 1946 से 1954 में आया। पहला जनरेशन आपका वैक्यूम ट्यूब है। दूसरा में देखो सेकंड computer जनरेशन आपका 1955 से 1964 में है, ठीक है, और आपका क्या है, ट्रांजिस्टर है। और थर्ड जनरेशन 1964 से 1977, डेट एकदम इंपॉर्टेंट है, ये इंटीग्रेटेड सर्किट है, देख लो। अभी मैं इंटीग्रेटेड सर्किट के बारे में पूछा था, देखो मैं एक्स्ट्रा फैक्ट बताया ना, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following is considered to be the first super computer develop in India? Simple सा बात पूछ रहा है कि पहला सुपर computer इंडिया का कौन सा है? साह S A H A S R A T, ठीक है, S A ji A two twenty, Param Yuva two, Param eight thousand. क्या होगा बताओ? एट हंड्रेड नहीं एट थाउजेंड, ठीक है। तो परम एट थाउजेंड जो करेक्ट, जो सही बोल रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। तो आंसर सुनाइएगा परम एट थाउजेंड, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, आगे बढ़िएगा, ठीक है। The process of finding the location of the particular element in the array is called. देखो एरे ये आपका आ गया, थोड़ा हाई हो गया होगा, थोड़ा हाई हो गया होगा। एरे मतलब एरे क्या होता है सुन लो, एरे मतलब ये जो ऐसे होता है ना, ये सिंबल, इसको एरे कहते हैं, ये जो बिग ब्रैकेट है, ठीक है, इसको एरे कहते हैं। तो बोल रहा है एरे में हम लोग फाइंड करने के लिए क्या करते हैं, देखो फाइंडिंग, देखो ये खोजना, खोजना का आंसर से आपको सर्चिंग मिल रहा है, सर्चिंग आंसर होगा। तो ऐसे आप ऑप्शन भी एलिमिनेट करके आंसर करते हो, और स्किप तो आपके पास है, कुछ कुछ क्वेश्चन स्किप भी करना पड़ेगा, ओके। तो चलो जो ऑप्शन बी बोल रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है।
अब देख लो, which of the following shortcutkey use to end a PowerPoint presentation. मैं अभी कुछ आपको शॉर्टकट की बताऊंगा जो प्रेजेंटेशन में यूज होता है पावर पॉइंट में। इसमें फिलहाल बता दो कि पावर पॉइंट प्रस्तुति को समाप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। अभी मैं जो चला रहा हूँ वो भी पावर पॉइंट में चल रहा है, ठीक है। तो भैया मेरे इसमें जो ऑप्शन सी बोला ना, स्केप, स्केप बटन को हम लोग प्रेस करते हैं ना, तो जो अभी काम चल रहा है वो रुक जाएगा। अभी मैं स्केप कर दूंगा तो मेरा प्रोग्राम रुक जाएगा, हम बैक चल जाएंगे, ठीक है, ओके। तो चलो आगे देखो, इसमें कुछ मैं एक्स्ट्रा फैक्ट दिखा रहा हूँ। ऑप्शन सी देखो, एक्स्ट्रा फैक्ट में क्या है, कंट्रोल एन, देखो यहाँ पे शॉर्टकट की मैं दे रहा हूँ, ये पूरा शॉर्टकट की आपका पावर पॉइंट का है, याद रखना, ये पूरा शॉर्टकट क्या आपका पावर पॉइंट। कंट्रोल एन से create a new presentation document, अगर हमको प्रेजेंटेशन नया बनाना है तो हम लोग किसका यूज करेंगे, कंट्रोल प्लस एन का। कंट्रोल प्लस ओ से हम लोग कोई भी ओपन, मतलब कोई भी फाइल जो सेव किया है वो मेरा वापस आएगा, मतलब उसको हम ओपन करेंगे तो ओपन का यूज करेंगे। Control plus S save a presentation, हम लोग को प्रेजेंटेशन सेव करना तो हम लोग किसका यूज करेंगे, कंट्रोल प्लस एस का यूज करेंगे। अल्ट प्लस एफ टू और F twelve open the save as dialog box, मतलब सिंपल बात सेव एज का यूज करेंगे। सेव एज मतलब क्या हो, लोकेशन चेंज करना, लोकेशन चेंज करना। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू या control plus F four close the presentation, देखो क्लोज द प्रेजेंटेशन या क्लोज द डॉक्यूमेंट, यहाँ प्रेजेंटेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है, या क्लोज द डॉक्यूमेंट भी बोल सकते हैं, क्लोज द डॉक्यूमेंट, ठीक है, क्लोज द डॉक्यूमेंट भी बोलेंगे। Control Q save and close the presentation, फिर से वही चीज़ जो हम लोग सेव, मतलब ये एक्स्ट्रा आपका कंट्रोल क्यू हुआ। फिर वो control plus Z undo the action, ये आपको आता है control five Y redo the, control plus F two print preview, print preview मतलब क्या होता है, प्रिंट करने से पहले हमको देखना है कि कैसा मेरा प्रिंट आएगा, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिंट प्रीव्यू। अगर प्रिंट का पूछता है तो कंट्रोल प्लस पी, ठीक है। कितना अच्छा लग रहा है आपको, अच्छा लग रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, seventeen number, which function key use for opening help, which function key use for opening help, ठीक है, मतलब हमको हेल्प के लिए कौन सा फंक्शन की का जरूरत है। यहाँ भी मैं एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊंगा, कहीं मत जाइए, देखिए आराम से, ठीक है। ऑप्शन ए जो बोल रहा है वो सही है, एफ वन होगा, ठीक है। आगे देखो मैं इसमें क्या एक्स्ट्रा फैक्ट बताता हूँ, देख लो। देखो एफ टू से क्या होता है, एफ टू से देखो, एफ टू से क्या होता है, एफ टू से क्या होता है, the to rename a select file और फोल्डर। अगर आपको फाइल और फोल्डर का नेम फिर से चेंज करना है तो हम एफ टू का यूज करेंगे। F three to search for a file और फोल्डर, ठीक है। एफ थ्री क्या होगा कि मेरे फाइल और फोल्डर को हमको सर्च करना तो एफ थ्री का यूज फाइंड का यूज करेंगे, ठीक है। F four close the active window, जो अभी विंडो चल रहा है उसको हम बंद करेंगे। एफ फाइव रिफ्रेश, मतलब आप भी देखते होंगे सुबह उठ के ब्रश व्रश करते हैं, नहाते हैं, रिफ्रेश होते हैं, तो वही चीज़ जब computer को हम लोग ओपन करते हैं हम लोग रिफ्रेश का यूज करते हैं और हम लोग एफ फाइव का शॉर्टकट की यूज करते हैं। F six to move the cursor to the address the bar in the most web browser, clear.
To move the cursor to the address bar in more, मतलब सिंपल से एफ सिक्स आप प्रेस करते हो तो कौन सा ब्राउजर आप ज़्यादा यूज करो वहाँ पहुँचा, पहुँचा देगा। करके देखिएगा। F seven to spell check, ये तो बच्चा वाला बात हो गया। F seven. F eight to access the boot menu in window, boot menu अगर आपको करना है तो एफ एट करो। F nine refresh a document in M S Word, M S Word में आपको डॉक्यूमेंट को रिफ्रेश करना है तो एफ नाइन करो। F ten activate the window bar of the application, ठीक है। And F eleven enter and exit full screen in the browser, अगर एफ 11 करते हो तो आपका ब्राउजर का फुल स्क्रीन हो जाएगा, उसको शिफ्ट प्लस एफ 11 से हम लोग करना पड़ता है। F twelve open the save as dialog box in M S Word, ठीक है, एफ 12 से। मतलब अभी आपने एफ टू से लेके एफ 12 तक क्या होता है टोटल आपने सीख लिया। ट्वेंटी क्वेश्चन का सीरीज है, बट आपने कम से कम फोर्टी क्वेश्चन सीख के जा रहे हो, फोर्टी टू फिफ्टी क्वेश्चन। तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और आप शेयर जरूर करें सबको। आगे देखिए, which of the following is not a search engine, इसमें से सर्च इंजन कौन सा नहीं है? बिंग, आस्क, याहू, सफारी, इसमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? सफारी। जो ऑप्शन सफा डी बोल रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन डी जो बोल रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है। अब देखो इसमें कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट जुड़ा हुआ है। Yahoo, Yahoo was founded by Jerry Yang या डेविड फिल्लो। देखो याहू को किसने बनाया था? जेरी यांग या David Filo. Ask was founded by David Wharton और गेरिट गुर्नियर, ठीक है। And Bing is a search engine operate under Microsoft, मतलब माइक्रोसॉफ्ट के कौन सा सर्च इंजन चल रहा है? बिंग चल रहा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में, USB pen drive in which type of storage device, USB pen drive is which type of storage device, ठीक है। यूएसबी का पेन ड्राइव कौन सा स्टोरेज डिवाइस? भैया अभी तो मैंने बताया कि आपका प्राइमरी होता है रैम और रोम, बाकी सब सेकेंडरी होता है, तो जो सेकेंडरी में आंसर दे रहा है वो सही है, बाकी लोग गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आता है ट्वेंटी, ट्वेंटी आपका होमवर्क क्वेश्चन रहेगा एच डब्ल्यू, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे बताओगे ट्वेंटी का क्या आंसर होगा, और आप, ठीक है, उसका नेक्स्ट क्वेश्चन में थैंक यू। देखिए आपको आज का सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लग रहा है तो आप जरूर सब्सक्राइब करें, नए जो इस चैनल में है बेल आइकन को प्रेस करें और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर सबको शेयर करें कि सबका एग्जाम अच्छा हो Computer में, ठीक है। और आपको और भी कुछ, और भी कुछ चाहिए स्पेशल तो हमको ज़रूर एडवाइस दें, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आंसर ज़रूर बताएं, आपको कैसा क्लास लग रहा है ये भी बताएं, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उस तब तक के लिए थैंक यू।